So good morning everyone, I welcome you all to Let's Crack UPSC CSE. So in today's session, the Hindu session, we are going to discuss important topics. आज जो एक सबसे important topic है that is related with hydrogen, hydrogen and energy security. ये बहुत important topic बन जाता है। तो आज के जो important topics हैं जैसे H378 के बारे में we are going to discuss. What is H378, अभी न्यूज़ में है, इंटरनेशनल uh, रिलेशन के uh, जो पेज है उस पर आया है, तो ये prelims का क्वेश्चन इसमें फ्रेम आपका हो सकता है। What basically is H378. Terrorist attack in Pakistan, ये एक टॉपिक आपके लिए फ्रेम होता है, Terrorist attack in Pakistan. उसके बाद Fatigue testing क्या है, Fatigue testing का कंसेप्ट भी we will try to understand what basically is fatigue testing. Indonesian palm oil export ban और ऑक्यूपेशनल सेफ्टी हजार्ड के बारे में, OSH, hydrogen and energy security. तो यहाँ पे जो क्वेश्चन आपके अलग अलग फ्रेम हो सकते हैं, जैसे यहाँ पे मेंस का प्रश्न भी फ्रेम हो सकता है, prelims का जो क्वेश्चन है वो आपके लिए फ्रेम हो सकता है। Fatigue testing के बारे में जैसे identify the correct statement about fatigue testing, fatigue testing aircraft के कंटेक्स्ट में क्या है। Terrorist attack in Pakistan, ये इंटरनेशनल रिलेशन के कंटेक्स्ट में हम लोग डिस्कस करेंगे। Indonesian palm oil export ban है, ये आईआर और इकोनॉमी दोनों को लिंक करके जो एक क्वेश्चन है वो आपके लिए फ्रेम हो सकता है। ऑक्यूपेशनल सेफ्टी हैजार्ड, ये जीएस पेपर टू के अंदर जो क्वेश्चन है वो आपका फ्रेम हो सकता है। Hydrogen and energy security, ये टॉपिक आपके लिए फ्रेम होता है। ये इन जनरल एनर्जी से रिलेटेड जैसे जीएस पेपर थ्री वहाँ पे जो प्रश्न है वो आपके लिए फ्रेम हो सकता है। तो ये टॉपिक और ये टॉपिक आपका एक्सप्लेनर सीरीज़ के अंदर दे रखा है। ये दोनों बाकी जो टॉपिक है editorial के टॉपिक्स हैं। एक टॉपिक और भी है स्कूल एजुकेशन से रिलेटेड, उसमें काफ़ी बड़ा सा लिखा हुआ है, बहुत ही कॉमन से पॉइंट्स हैं, बहुत बार डिस्कस भी किया हुआ है। So this session is presented by me, my name is Saurabh Pandey. अगर आप आईएएस एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं, अकेडमी से नहीं जुड़े, जरूर से जुड़े। Use the code S P L I V. आज इस ऑफर का आखिरी दिन है जिसमें आपको ट्वेंटी परसेंट ऑफ मिलेगा और अप्रैल ट्वेंटी फाइव से ट्वेंटी एट ही है, मतलब आज आखिरी दिन है। Use the code S P L I V और यहाँ पे आप कोड यूज़ करके ज्वाइन कर सकते हैं। मेरे कोर्सेज तो ज्वाइन करते हैं, कर ही सकते हैं, साथ में सारे ए, सारे educator के सारे सब्जेक्ट के सारे कोर्सेज जो है वो भी आप एक्सेस कर सकते हैं। करंट अफेयर का कोर्स हर महीने लॉन्च होगा, मई, जून, जुलाई, अगस्त, सितंबर, डेली करंट अफेयर्स, तो that course is presented by me, तो उसको भी आप एक्सेस कर सकते हैं। अगर आप तेईस चौबीस कभी की भी तैयारी कर रहे हैं तो इस करंट अफेयर कोर्स को आपको जरूर करना, फिर आपको ज़्यादा कुछ करने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। आप जब अभी आप थर्टी से पहले ज्वाइन करेंगे तो ये बुकलेट्स आपको सारी मिलेंगी और आप जो है अनअकैडमी के इंटरव्यू प्रोग्राम का हिस्सा बन सकते हैं। जब आप ज्वाइन करते हैं तो जितने बैच कोर्सेस हैं उनको भी आप एक्सेस कर सकते हैं। So let's start the first topic. The first topic is related with H three seven eight. H three seven eight क्या है, क्योंकि यहाँ पे अगर देखा जाए China reports First human case of H three seven eight bird flu, ये जो H three seven eight bird flu का जो पहला ह्यूमन केस है वो देखने को मिला है। So China has recorded, China में पहला human infection with H three seven eight strain of bird flu ये देखने को मिला है। जनरली अगर देखा जाए तो ये जो वेरिएंट है, जैसे अगर when you talk about H three seven eight तो ये इन्फ्लुएंजा ए वायरस का एक सब टाइप है। जैसे ये जो इन्फ्लुएंजा ए वायरस है इसका एक सब टाइप है। जनरली बर्ड्स को, हॉर्सेस को, डॉग्स को, इवन सील्स को भी ये इम्पैक्ट कर सकता है। और ये इक्वाइन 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 इन्फ्लुएंजा जो है वो भी आपके कॉज कॉज कर सकता है। जो इन्फ्लुएंजा जिसे हम कहते हैं, इन्फ्लुएंजा का मतलब होता है जैसे जो फ्लू है एक तरीके से ये, तो ये जो इन्फ्लुएंजा है इस इन्फ्लुएंजा के लिए रिस्पॉन्सिबल एच थ्री सेवन एट है। और ये जनरली बर्ड्स, हॉर्सेस, डॉग्स और कुछ केसेस सील्स से रिलेटेड भी है, उनको ये इन्फेक्ट करता है। अब ये ह्यूमन को भी इन्फेक्ट कर सकता है कि नहीं, क्योंकि एक जो केस है वो केस अभी अभी तक तो कोई नहीं मिलता, लेकिन एक केस आपको चाइना के अंदर मिला है related with H three seven eight. पहला ह्यूमन इन्फेक्शन जो है वो देखने को मिला है चाइना के अंदर। अब इसमें कई पॉसिबल रीजंस हो सकते हैं, पोल्ट्री है या किसी वाइल्ड बर्ड से जो है वो ट्रांसफ़र आपका हुआ होगा, लेकिन यहाँ पे जो हमें जानना है that we should know is about the H three seven eight. H three seven eight आपका क्या है। Next topic is related with terrorist attack. अगर अगर अभी आप देखोगे तो एक Terrorist attack हुआ है चाइना के, जिसमें I think three to तीन लोगों की उसमें डेथ भी हुई है, और ये पाकिस्तान के अंदर आपका जो Terrorist attack हुआ है। तो इसमें कुछ पॉइंट्स हमें जानना है। और जैसे अगर आप देखोगे तो यहाँ पे ख़ास तौर से जैसे फॉर एग्ज़ाम्पल इधर का जो रीजन, इधर आपका ग्वादर पोर्ट बना हुआ है, और इधर से चाइना के ज़ीजियांग जो प्रोविंस है, ज़ीजियांग प्रोविंस से लेके और आपका पूरा इस पूरे रीजन में, जिसे हम ग्वादर पोर्ट भी कहते हैं, ग्वादर पोर्ट, और चाइना का ज़ीजियांग प्रोविंस है और ग्वादर पोर्ट, इसमें चाइना पाकिस्तान इकोनॉमिक कॉरिडोर आपका डेवलप हो रहा है। अब ये जो ग्वादर पोर्ट है ये रीजन कहाँ पे है, ये बलूचिस्तान के अंदर है। बलूचिस्तान, अब बलूचिस्तान के जो लोग हैं उनका ये मानना है, क्योंकि चाइनीज़ अपने खुद के वर्कर्स ला रहे हैं और उनका ये मानना है कि इस प्रोजेक्ट की वजह से उनका कोई भी बेनिफिट नहीं है, और ख़ास तौर से सारा बेनिफिट चाइना के पास ही जा रहा है और वहाँ के जो लोकल्स हैं उनको कोई भी ऐसा बेनिफिट नहीं है। और बलूचिस्तान में एक सेपरेटिस्ट टेंडेंसी भी है। तो यहाँ पे जो बलूच लिबरेशन आर्मी है उसने इस अटैक का रिस्पॉन्सिबिलिटी ली है। सुसाइडल अटैक था और उसमें तीन जो चाइना है, तीन चाइना के जो लोग हैं उसकी भी डेथ हुई है। तो अब इसमें चाइना भी काफ़ी नाराज़ होगा और चाइना ने कहा है कि जो भी टेरर आउटफिट फिट है उनके खिलाफ जो एक्शन है वो पाकिस्तान आर्म फोर्सेस को तुरंत जो है वो लेना चाहिए, ऐसा कहा गया। लेकिन अगर ऐसे अटैक होते हैं तो कहीं ना कहीं ये जो प्रोजेक्ट है जिसे चाइना पाकिस्तान इकोनॉमिक कॉरिडोर करना है, वहाँ पे अगर सिक्योरिटी डायमेंशन इम्पैक्ट होता है तो कहीं ना कहीं ये जो पूरा का पूरा प्रोजेक्ट है, पूरा का पूरा जो प्रोजेक्ट है वो भी काफ़ी हद तक इम्पैक्ट हो सकता है। और चाइना का जो बहुत ही ambitious one belt one road initiative है that will also be impacted, जो कि एक चाइना के लिए काफ़ी बिलियंस ऑफ डॉलर का भी नुकसान जो है वो हो सकता है। नेक्स्ट टॉपिक है this is related with the fatigue testing. तो यहाँ पे जैसे ये एफ सिक्सटीन एयरक्राफ्ट्स हैं, हम भी कुछ एयरक्राफ्ट्स खुद से भी डेवलप कर रहे हैं और एक टर्म यूज़ होता है that we call it as fatigue testing. तो ये पता होना चाहिए what is fatigue testing, जो Fatigue testing है। तो इसमें जैसे मान लो ये एयरक्राफ्ट है, एयरक्राफ्ट की ये विंग्स हैं, या कोई एयरबस है, एयरबस जैसे कोई भी आप एयरबस का एग्जांपल ले सकते हो, बोइंग की एयरबस है, तो उनको यूज़ करने से पहले उनकी Fatigue testing भी की जाती है। Fatigue testing में क्या है कि जैसे अगर ये कहा जाता है कि इस विंग की, इस विंग की जो लाइफ है वो एक्स ईयर्स है, तो उसे चार गुना समय तक ये देखा जाएगा कि अगर इसे बियॉन्ड समय तक भी हम यूज़ करते हैं तो इस पर क्या इम्पैक्ट पड़ता है। ओवरऑल कोई भी जैसे एयरक्राफ्ट है, ये जो ऐसी चीज़ें होती हैं, तो इनका ओवरऑल इम्पैक्ट क्या पड़ता है, इन the sense कि अगर बहुत लंबे समय तक हम इसका इस्तेमाल करते रहते हैं तो ओवरऑल जो इम्पैक्ट है इस पर जो है क्या पड़ता है, ये ख़राब तो नहीं होती है, ये सब चीज़ें देखी जाती है Fatigue testing में। तो यहाँ पे अगर आप देखोगे तो बहुत ही स्मॉल में मेंशन है, बहुत छोटे में मेंशन है Fatigue testing. इसमें H L begins air, air frame fatigue test on light combat aircraft. तो जैसे एक एग्जांपल अगर आप देखो Fatigue testing का, तो I A B G fatigue test Airbus A three eighty wing, इसके जो विंग है उसको, उसकी Fatigue testing आपकी कंडक्ट की गई थी, कुछ समय पहले की बात है। अब इसमें क्या है, total of four thousand seven, forty seven thousand five hundred flights, इसका लगभग wings was tested for a total of forty seven thousand five hundred flights, जो कि टू पॉइंट फाइव टाइम्स ज़्यादा है number of, number of flights in twenty five years of operation. और each hour flight took eleven minutes to simulate on the fatigue testing. तो ये जो Fatigue testing है, जैसे कई सारी एयरक्राफ्ट्स हैं, एयरबस हैं, इस पर आपकी परफॉर्म की जाती है और ये एक मैकेनिकल टेस्टिंग है जो कि परफॉर्म की जाती है। ख़ासतौर से कोई भी जो स्ट्रक्चर है, जैसे आपने कोई स्ट्रक्चर बनाया, वो स्ट्रक्चर अलग अलग सिचुएशंस को कैसे फेस कर सकता है, लोकेशन है, सेफ्टी ऑफ स्ट्रक्चर किस तरीके से है, लॉन्ग पीरियड ऑफ टाइम तक किस तरीके से बिहेव करे। तो खासतौर से ऑटोमोबाइल सेक्टर के अंदर जैसे गाड़ियाँ, एयरक्राफ्ट्स, यहाँ पे आपका जो है की जाती है और इसमें हाइड्रोलिक टेस्ट मशीन्स का इस्तेमाल आपका किया जाता है और डिफरेंट लेवल पे जैसे लोड इम्पोज किया जाएगा, जो वजन है उसका इस्तेमाल किया जाएगा, डिफरेंट साइक्लिकल साइक्लिक लोड्स जो है वो डाला जाएगा और देखा जाएगा कि किस तरीके से जो स्ट्रक्चर है वो स्ट्रक्चर किस तरीके से वर्क कर रहा है। तो ये चीज़ आपकी, इसे हम कहते हैं Fatigue testing. तो यहाँ पे हमारा H A L Hindustan Aeronautic Limited ये जो है इसने main, main airframe fatigue test M A F T light combat aircraft का उसको स्टार्ट किया है। तो यहाँ पे इसलिए we should know what is fatigue test या Fatigue testing क्या होती है। Main airframe fatigue test light combat aircraft M K one airframe, इसका जो प्रॉपर टेस्टिंग है वो आपका कमेंस की गई है, स्टार्ट की गई है, है बाय हिंदुस्तान एरोनॉटिक लिमिटेड। तो ये आठ से नौ साल, ये ऐसा नहीं कि ये जो टेस्टिंग है दो चार दिन के अंदर की जाएगी, बहुत समय तक आपकी चीज़ जो है की जाएगी। और एक बार ये टेस्टिंग आपकी सक्सेसफुल हो जाती है तो फिर उसके बाद इसको पूरे तरीके से इस्तेमाल, जो एम के वन एयर फ्रेम है इसका पूरे तरीके से जो इस्तेमाल है, चाहे वो नेवी हो या एयरफोर्स हो, उसमें इस्तेमाल जो है स्टार्ट हो जाएगा। फिर फर्दर हम एक्सपोर्ट भी कर सकते हैं डिपेंडिंग अपॉन Fatigue testing के क्या रिजल्ट्स आते हैं। तो अलग-अलग दूसरे देश भी हमसे फिर इंपोर्ट कर सकते हैं, वो भी ये देख सकते हैं ठीक है ये सही है तो इसको हम भी जो है लेते हैं। तो ये पॉइंट्स आपको ध्यान में रखना है कि what basically is fatigue testing, fatigue testing क्या है ये जानना ज़रूरी है। नेक्स्ट टॉपिक है पाम ऑयल। जैसे अगर आप ये पाम ऑयल के ही पेड़ हैं तो यहाँ पे अगर, अगर देखा जाए तो ये जो पाम ऑयल है, पा, आ, मतलब पाम ऑयल के नहीं, पाम के जो हैं ये पेड़ हैं, तो ये इंडोनेशिया, मलेशिया जैसे रीजन की अगर बात किया जाए तो वहाँ पे काफ़ी ज़्यादा ग्रो करते हैं। और जो पाम ऑयल है इससे जो तेल निकलता है जिसे पाम ऑयल कहते हैं, उसका बहुत सारा इस्तेमाल है, कॉस्मेटिक्स में इस्तेमाल है, आ, कुकिंग में इस्तेमाल है। अब अगर आ, जो बैन किया जा रहा है, जैसे इंडोनेशिया ने कहा है कि वो पाम ऑयल के एक्सपोर्ट को बैन कर देगा, अब मेनली जो प्राइस वहाँ उसके यहाँ पे राइज हो रहा है शायद उसको रोकने के लिए ये बैन करने की बात कर रहा है। तो अगर कंटिन्यूस बेसिस पे अगर इंडोनेशिया का पाम ऑयल बैन होता है, एक्सपोर्ट बैन होता है, तो इससे इंडिया भी इम्पैक्ट होगा और मलेशिया भी काफ़ी प्रोड्यूस करता है। अगर मलेशिया ने बैन कर दिया तो बहुत बड़ा चैलेंज जो है वो आ सकता है, जो प्राइस वो बहुत हाई हो सकते हैं, ख़ास तौर से कुकिंग ऑयल के और कई कॉस्मेटिक प्रोडक्ट्स हैं जिनमें पाम ऑयल का इस्तेमाल आपका होता है। तो यहाँ पे ये जो बैन है इसका काफ़ी अधिक इम्पैक्ट देखने को मिल सकता है और ये इम्पैक्ट ग्लोबल लेवल पे भी और इंडिया में देखा जाए तो इंडिया में भी इसका इम्पैक्ट देखने को मिल सकता है। तो ये एक्सप्लेनर सीरीज़ का आर्टिकल है। तो अभी इंडोनेशिया जो कि वर्ल्ड का बिगेस्ट प्रोड्यूसर है, एक्सपोर्टर है, कंज्यूमर है पाम ऑयल का, ये बैन कर रहा है आज से ही, जो ये पूरे तरीके से बैन है। और ख़ास तौर से इसके पीछे एक जो रीज़न बताया गया कि जो कुकिंग ऑयल है, कुकिंग ऑयल में, कुकिंग ऑयल इंडोनेशिया के विदिन उसका जो शॉर्टेज है वो एक बहुत बड़ा फैक्टर, मतलब ये जो पाम ऑयल है ये कुकिंग ऑयल के रूप में इस्तेमाल होता है और इसका जो शॉर्टेज है इंडोनेशिया में देखने को मिल रहा है। तो हो सकता है कि बेनिफिट या प्रॉफिट के लिए वहाँ के जो प्रोड्यूसर्स हैं वो ज़्यादातर एक्सपोर्ट कर देते होते हैं, हो, एक्सपोर्ट कर रहे होंगे, जिससे कि जो, जिससे कि जो डोमेस्टिक लेवल पे डिमांड है वो मीट नहीं हो पा रही है। जब डोमेस्टिक लेवल पे डिमांड मीट नहीं हो पाएगी तो फिर what will happen कि जो प्राइस है वो इंक्रीज़ होंगे। तो इसको दूर करने के लिए जो वहाँ की सरकार उसने ये कदम उठाया कि ठीक है इसको बैन कर देते हैं। एक बार अगर बैन कर दिया तो फिर डोमेस्टिक लेवल की डिमांड आपकी अपने आप मीट होगी, जो प्राइस है वो नीचे जाएंगे और शायद उसके बाद दोबारा से जो कुकिंग ऑयल प्राइस है वहाँ पे वो दोबारा से थोड़ा कम हो जाए। लेकिन कई दूसरे फैक्टर्स भी इसके लिए रिस्पॉन्सिबल हो सकते हैं। रशिया यूक्रेन कन्फ्लिक्ट एक बड़ा फैक्टर, जैसे अगर आप देखोगे तो रशिया यूक्रेन कन्फ्लिक्ट की अगर हम बात करें तो रशिया का जो रीज़न है, ख़ासतौर से यूक्रेन का रीज़न, वो स्टेपी वाला वेजिटेशन वहाँ पे होता है और वीट प्रोड्यूसिंग एरिया है वहाँ पे, जो वीट का प्रोडक्शन काफ़ी अधिक उस रीजन के अंदर होता है और बहुत सी कंट्रीज जैसे इजिप्ट है और बहुत सी कंट्रीज अफ्रीकन कंट्रीज हैं वो वो वीट को इंपोर्ट करती हैं। तो क्या है कि ये जो वॉर है इस वॉर का इम्पैक्ट फूड क्राइसिस की तरफ भी लेकर जा रहा है। कई देश जो कि वीट जैसी चीज़ों को इंपोर्ट वहाँ से करते थे तो फिर वो वीट वहाँ से दूसरी जगहों पे पहुँचने और बहुत मेजर प्रोड्यूसर है वीट का, तो अपने आप वीट का जो प्राइस है वो बढ़ जाएगा। तो ये एक ऐसे चैलेंजेस देखने को मिल रहे हैं ये कुछ सालों से कि कभी ऑयल का प्राइस बढ़ रहा है, कभी वीट का प्राइस बढ़ रहा है, तो फूड क्राइसिस की सिचुएशन देखने को मिल रही है, कभी फर्टिलाइज़र का जो प्राइस है वो आपका बढ़ रहा है। How important is palm oil to the global supply chain, तो कितना इंपॉर्टेंट आपका बन, बन जाता है। तो global production in crop year 2020 तो लगभग 73 मिलियन टन आपका रहा था एज पर USDA, और यहाँ पे output is estimated to 77 metric ton, इतना आपका लगभग प्रोडक्शन देखने को मिलेगा। पाम ऑयल वर्ल्ड का most widely used vegetable oil है और इसमें इंडोनेशिया का बहुत बड़ा रोल रहता है। तो ये अफ्रीकन ऑयल पाम से बनता है। अफ्री मेनली जैसे 2021 में भी प्रश्न आता था कि जो पाम ट्री है वो नेटिव किसके हैं, तो नेटिव अफ्रीका से, अफ्रीका से वहाँ पे इंडोनेशिया, मलेशिया जैसी जगहों पे लेकर गए थे, जैसे 2021 के प्रीलिम्स में जो क्वेश्चन आपका आया था। सो ये कुकिंग ऑयल के रूप में इस्तेमाल होता है, कॉस्मेटिक के रूप में इस्तेमाल होता है, प्रोसेस्ड फूड में, क्लीनिंग प्रोडक्ट, बहुत सारे लेवल पे आपका जो देखने को मिलता है। दूसरा ये रहता है कि इसका जिस तरीके से ऑयल का, पाम ऑयल का प्रोडक्शन होता है, पाम ऑयल का जो प्रोडक्शन है उसके कई नेगेटिव इम्पैक्ट भी हैं, जैसे डिफॉरेस्टेशन, जो जंगल है उसको काटा जाएगा फिर वहाँ पे पाम ऑयल्स लगाए जाएंगे या पाम ट्रीज़ जो है वो आपके लगाए जाएंगे, और कई जो लेबर प्रैक्टिसेस हैं वो एक्सप्लॉयटेटिव्स हैं, एनवायरनमेंट पर भी काफ़ी नेगेटिव इम्पैक्ट पड़ता है अगर डिफॉरेस्टेशन देखने को मिलता है। तो अनसस्टेनेबल जो प्रैक्टिसेस हैं वो एक बहुत बड़ा क्रिटिसिज्म है। किस प्रकार से हम आ, उस पाम का जो एक आ, खेती करते हैं, एग्रीकल्चर करते हैं, तो उसका बहुत नेगेटिव इम्पैक्ट पड़ता है एनवायरनमेंट पर भी, क्योंकि वहाँ का जो इकोसिस्टम उसको बदलने का हम कोशिश करते हैं। जैसे कई सारे ऐसे कई सारे ऐसे जानवर हैं, जैसे मान लो राइनोसोरस हो गए या फॉर एग्जांपल औरंगटन हो गए, अब उनका अगर हैबिटेट है आसपास तो उसको क्लीन करके और वहाँ पे आपने पाम ट्रीज लगा दिए, तो वहाँ पूरा का पूरा जो इकोसिस्टम है that will be damaged, पूरा जो इकोसिस्टम है वो पूरे तरीके से डैमेज आपको हो सकता है। तो ये क्रिटिसिज्म है जो ऑयल पाम इंडस्ट्री को जो है वो फेस करना पड़ता है। पाम ऑयल की बात करें तो ये it makes forty percent of the global supply of the four most widely used edible oil. तो जैसे पाम होता है, सोयाबीन होता है, रेप सीड है, सनफ्लावर ऑयल, अलग अलग ऑयल का इस्तेमाल आपका किया जाता है, जिसमें से 40% पाम ऑयल का इस्तेमाल होता है। इंडोनेशिया उसमें से 60% ग्लोबल सप्लाई करता है। तो ये डेटा से आप ये समझ सकते हो कि अगर एक्सपोर्ट बैन होता है, अगर विश्व 100 लीटर यूज़ पाम ऑयल करता है तो 60 लीटर इंडोनेशिया से आता है। और विश्व अगर 100 लीटर जो है एडिबल ऑयल यूज़ करता है उसमें 40 लीटर पाम ऑयल यूज़ करता है। तो बहुत large number, large amount of जो पाम ऑयल है वो आपका इंडोनेशिया से आता है और जिसका इस्तेमाल आपका आ, किया जाता है। अब price of the edible oil rising, why are the prices of the edible oil rising? Edible oil का जो प्राइस है वो कंटिन्यूस बेसिस में क्यों आपका जो है वो इंक्रीज़ हो रहा है। So prices of palm oil rose this year, इसके पीछे कई फैक्टर्स हैं। जैसे एक तो ये फैक्टर कि जो अल्टरनेटिव वेजिटेबल ऑयल्स हैं वो आपके अवेलेबल नहीं थे। जो सोयाबीन ऑयल का प्रोडक्शन है, है ना, सेकंड मोस्ट प्रोड्यूस्ड ऑयल है, वो आपका बहुत कम हुआ। अर्जेंटीना के अंदर जो प्रोडक्शन वो काफ़ी आपका कम हुआ। उसके बाद कैनोला ऑयल जो रेप सीड है उसका प्रोडक्शन कनाडा में बहुत कम हुआ सूखे की वजह से। सनफ्लावर ऑयल का प्रोडक्शन भी कम हुआ because of the Russia Ukraine conflict, Russia और यूक्रेन का जो कन्फ्लिक्ट है वो उसकी वजह से। तो ये जो अल्टरनेटिव ऑयल है, अल्टरनेटिव वेजिटेबल ऑयल्स हैं, उनकी वजह से भी जो प्राइस है, जैसे अब 40%, अब यूज़ तो बहुत सारे अल्टर मतलब वेजिटेबल ऑयल्स होते हैं, तो दूसरे जो ऑयल्स अवेलेबल नहीं हुए तो सब पाम ऑयल सबको चाहिए था, तो डिमांड जो है पाम ऑयल की एकदम से बढ़ गई और उतना सप्लाई था नहीं, तो प्राइस अपने आप जो है वो इंक्रीज़ हो गया। So how bad is Indonesia palm oil crisis? तो यहाँ पे ये ऑयल का पर्पस, कुकिंग पर्पस के लिए इसका जो है इस्तेमाल आ, किया जाता है, और क्योंकि अल्टरनेटिव वेजिटेबल ऑयल नहीं है तो कंटिन्यूस बेसिस में इसका जो प्राइस है वो आपका बढ़ेगा। और पाम ऑयल का प्रोडक्शन भी रिड्यूस हो रहा है, खासतौर से जैसे मान लो मलेशिया के अंदर भी है तो पेंडेमिक की वजह से जो लेबर का शॉर्टेज हुआ है वो एक है। ग्लोबल फूड इन्फ्लेशन की बात करें पेंडेमिक की वजह से, यूक्रेन क्राइसिस की वजह से, ये सारे फैक्टर कहीं ना कहीं से एक फूड से रिलेटेड जो क्राइसिस है और पाम ऑयल क्राइसिस आपका इंडोनेशिया के जो रीजन है वो देखने को मिलेगा, और जिसका इम्पैक्ट अक्रॉस द वर्ल्ड आपको देखने को मिलेगा। इम्पैक्ट इंडिया पर क्या पड़ेगा इसका? तो इंडिया क्या है, बिगेस्ट इंपोर्टर है पाम ऑयल का। 40% अपना जो वेजिटेबल ऑयल का कंजम्पशन है वो पाम ऑयल होता है। अब ये एक बहुत बड़ा फैक्टर है। अगर एक बार देखा जाए तो 40% of its vegetable vegetable oil जो कंजम्पशन है वो 40% वेजिटेबल ऑयल का कंजम्पशन है वो आपका पाम ऑयल का है। इंडिया अपना जो half of its annual need 8.3 metric ton of palm oil वो इंडोनेशिया से लेता है। अब ये इमेजिन आप करो कि 50% हम लेते हैं इंडोनेशिया से, अब इंडोनेशिया ने बैन कर दिया, अब बैन करने के बाद फिर क्या होगा, प्राइस बहुत तेज़ी से आपका हाइक हो सकता है। सो ये एक बहुत मैटर ऑफ कंसर्न बन जाएगा। जैसे अब पेट्रोल के प्राइस आई बहुत हाई, फिर पाम ऑयल ये वेजिटेबल ऑयल्स के प्राइस बहुत हाई। ऑल्दो जैसे अब हम सरसों का तेल और ये सब बहुत इस्तेमाल करते हैं, बट फिर भी अभी आज के समय में थोड़ा अवेयरनेस जनरेट होने की वजह से जो आ, एक टेंडेंसी है वेजिटेबल ऑयल के इस्तेमाल करने की, वो भी काफ़ी हद तक आपकी इंक्रीज़ हुई है। तो इंडिया के लिए भी एक कंसर्न आपका बन जाएगा, ये काफ़ी बड़ा कंसर्न बन जाएगा अगर जो स्टेप है इंडोनेशिया दोबारा से लेके अपना स्टेप को रिवर्स नहीं करता है। प्राइजेज ऑफ सोयाबीन की बात करें, prices of soybean most consumed after palm oil, उसका भी इंक्रीज हुआ बाय 29%। सनफ्लावर का जो प्राइस है वो भी आपका इंक्रीज़ हुआ है, ठीक है। उसके अलावा जैसे sunflower oil 90% of which India gets from Russia Ukraine, इसका प्राइस भी आपका बढ़ा है। और उसके बाद ऑल्दो इंडोनेशिया से हमने रिक्वेस्ट की है, लेकिन अब अभी क्योंकि वो कंप्लीट बैन कर रहा है तो शायद अभी एंटरटेन ना करे उस रिक्वेस्ट को, तो फिर फर्दर जो प्राइस है इन सब का बढ़ेगा। अब इसका फिर डोमेस्टिक पॉलिटिक्स पे बहुत असर पड़ेगा। डोमेस्टिक पॉलिटिक्स तो क्या, कॉमन पर्सन बहुत अफेक्ट होगा। अगर ये जो ऑयल है, अल्टरनेटिव ऑयल से इनका प्राइस बढ़ेगा, पाम ऑयल का जो है वो प्राइस बढ़ेगा, तो इसका इम्पैक्ट तो फिर दूसरे प्रोडक्ट्स पे भी और दूसरे एरिया में भी देखने को कंटिन्यूस बेसिस पे मिलेगा। नेक्स्ट टॉपिक है, ये बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक है, ये हाइड्रोजन के ऊपर है। Hydrogen एनर्जी सिक्योरिटी के कंटेक्स्ट में ये आर्टिकल है और काफ़ी सारे पॉइंट्स जो हैं ये पहले हाइड्रोजन वाला डिस्कस कर लेते हैं। ये है आपका एनर्जी इंडिपेंडेंस थ्रू हाइड्रोजन। तो ये जो एनर्जी इंडिपेंडेंस थ्रू हाइड्रोजन है, ये काफ़ी सारे एस्पेक्ट हैं, इस पर जो है आपकी चर्चा इसके अंदर की गई है, तो उसको एक एक करके जो है वो डिस्कस करते हैं। तो Hydrogen and energy security के लिए क्यों इंपॉर्टेंट है, इस पर इस पर फोकस किया गया है। क्या स्ट्रैटेजी डिमांड साइड में होनी चाहिए, क्या स्ट्रैटेजी सप्लाई साइड में होना चाहिए, उस उन दोनों स्ट्रैटेजी को इसने जो है वो हाईलाइट किया है इस पूरे आर्टिकल में, वो पूरे तरीके से हाईलाइटेड है। तो इंडिया का जो ग्रीन हाइड्रोजन पॉलिसी है वो आपकी फरवरी 17 2022 को आपकी जो है वो रिलीज़ हुई है। तो यहाँ पे कई सारे एस्पेक्ट पर फोकस किया। ग्रीन हाइड्रोजन यहाँ पे यह है कि हम रिन्यूएबल सोर्स का इस्तेमाल करके हाइड्रोजन का प्रोडक्शन करेंगे। तो यहाँ पे चाहे ओपन एक्सेस हो, चाहे वो इंटर स्टेट ट्रांसमिशन के चार्जेस हो, क्लियरेंस की बात हो, या फिर एनर्जी जो ट्रांजिशन है उसको कैसे बूस्ट कर सकते हैं, हैं ये सारे फैक्टर्स पर जो ये पॉलिसी है इसने फोकस किया है। इंडिया की जो पर कैपिटा एनर्जी कंजम्पशन है वो 1/3 है ग्लोबल एवरेज का और 1/12 है यूएस का। ये लाइन आप यूज़ कर सकते हो जब भी कोई प्रश्न एनर्जी सिक्योरिटी, एनर्जी पावर्टी से रिलेटेड अगर आता है तो वहाँ पे ये फैक्ट और डेटा इस्तेमाल किया जा सकता है।
और वहाँ पे आप कह सकते हो कि इंडिया में जो पर कैपिटा एनर्जी कंजम्पशन है वो लगभग वन थर्ड है ग्लोबल एवरेज का और वन ट्वेल्थ है यूएस की अगर बात करें तो। हम जैसे धीरे धीरे हमारी इकोनॉमी ग्रो कर रही है, लोगों के बीच प्रॉस्पेरिटी जो है वो बढ़ रही है, तो एनर्जी की जो नीड है वो कंटिन्यूस बेसिस पे जो है वो कंटिन्यूस बेसिस पे जो नीड है वो बढ़ेगी, ज़रूरत बढ़ेगी और उसको मीट करने के लिए फिर हमें अल्टरनेटिव सोर्स की ज़रूरत पड़ेगी। ऑयल के अलावा भी, कोल के अलावा भी हमें अल्टरनेटिव सोर्स की ज़रूरत पड़ेगी। अब जैसे अभी रशिया यूक्रेन क्राइसिस की वजह से जो प्राइस हाइक होंगे तो वो क्या एनर्जी प्राइस बढ़ा देंगे और इसका इम्पैक्ट फिर हमारी एनर्जी सिक्योरिटी पर भी पड़ेगा। तो ऐसी डिपेंडेंसी ना रहे तो हमें क्या है, एक अल्टरनेटिव सोर्स की तरफ जाना। रिन्यूएबल एनर्जी एक बन जाती है, हाइड्रोजन जो ग्रीन हाइड्रोजन है वो भी एक सोर्स आपका बन जाती है। तो हाइड्रोजन को कंसिडर किया जाता है कि नए ज़माने का फ्यूल है और हमें हम जो है इस हाइड्रोजन को प्रोड्यूस करके अपनी एनर्जी सिक्योरिटी को मीट कर सकते हैं, एनर्जी पावर्टी को जो है वो ख़त्म कर सकते हैं। तो इसका एक बहुत अच्छा एडवांटेज भी हाइड्रोजन का है, जैसे ईजिली इसको स्टोर भी किया जा सकता है, ट्रांसपोर्ट किया जा सकता है। डीकार्बनाइजेशन मतलब जो एक कार्बन सेंट्रिक इंडस्ट्रियल डेवलपमेंट है, ऐसा इंडस्ट्रियल डेवलपमेंट जिसमें कार्बन का प्रोडक्शन काफ़ी अधिक आपका हो जाता है, जो कि फिर आ, हमारे एनवायरनमेंट के लिए भी नेगेटिव इम्पैक्ट डालता है, तो उसको दूर करने के लिए ये हाइड्रोजन का एक बड़ा रोल आपका देखने को मिलेगा। तो चाहे वो एनर्जी का स्टोरेज हो, चाहे ट्रांसपोर्टेशन हो, चाहे वो डीकार्बनाइजेशन हो, इंडस्ट्रियल सेक्टर के अंदर देखा जाए तो जो डीकार्बनाइजेशन है कि जो कार्बन का जो प्रोडक्शन उसको रिडक्शन में भी हाइड्रोजन का एक बड़ा रोल आपका बन सकता है। हाइड्रोजन एक गेम चेंजर भी है। डीकार्बनाइजेशन एक बड़ा फैक्टर बनेगा। जैसे ट्रांसपोर्टेशन सेक्टर में अगर हम normal fossil fuel petrol diesel का इस्तेमाल करेंगे तो काफ़ी सारा एमिशन होता है जिसका नेगेटिव इंपैक्ट रहता है। हाइड्रोजन के केस में ऐसा आ, नहीं है। दूसरा कि fuel cell vehicle over battery electric vehicles are faster fuelling. जैसे अगर अभी हाइड्रोजन बेस्ड जो फ्यूल सेल व्हीकल की बात करें तो इसका एडवांटेज भी यह है कि तेज़ी से रिफ्यूलिंग आपकी की जा सकती है और इसका जो रेंज है वो भी आपका हायर है। बहुत सारे जो लिथियम आयन बैटरीज है उसका जो कंस्ट्रेंट है उन कंस्ट्रेंट को मीट करना पड़ेगा। फिर लिथियम भी हमें कई जैसे साउथ अमेरिका उन देशों से इंपोर्ट करना पड़ेगा बैटरीज के लिए, फिर वो एक और कंस्ट्रेंट भी डेवलप होता है। तो लिथियम आयन बैटरीज जहाँ तक इस्तेमाल हम करना चाहते हैं वो कर सकते हैं, लेकिन यहाँ पे हाइड्रोजन जो फ्यूल सेल है उसके अल्टरनेटिव को भी हमें यूज़ करना है क्योंकि उसके भी काफ़ी ज़्यादा एडवांटेज आपके बन जाते हैं। इंडिया का जो हाइड्रोजन कंजम्पशन है वो लगभग सेवन मैट्रिक टन है ट्वेंटी ट्वेंटी के अंदर और ये फर्दर इंक्रीज होगा twenty eight metric ton twenty fifty में। इसमें twenty five percent export capacity हम डेवलप करेंगे तो अलग अलग जो देश हैं उनको हम एक्सपोर्ट भी कर सकते हैं हाइड्रोजन को। और साथ साथ में जैसे जो जो हमारी ये एम है कि हम 28 मैट्रिक टन जैसे नीड लगभग इतनी रहेगी और इतना हमें हाइड्रोजन प्रोड्यूस करना, तो इसके लिए हमें और भी चीज़ों की ज़रूरत है, जैसे इलेक्ट्रोलाइज़र। जैसे हाइड्रोजन प्रोडक्शन के लिए क्या है, हाइड्रोजन के लिए आपको वाटर है, वाटर को ब्रेक करके फिर आपको हाइड्रोजन जो है प्रोड्यूस करना है, तो इसके लिए आपको इलेक्ट्रोलाइजर्स की ज़रूरत पड़ेगी, तो जो कि लगभग वन टू गीगावाट से two twenty four gigawatt of electrolyser by twenty twenty fifty, ये आपकी इतनी कैपेसिटी की हमें ज़रूरत पड़ेगी, तभी हम ग्रीन हाइड्रोजन को प्रोड्यूस कर सकते हैं। तो यहाँ पे इंक्रीजिंग इलेक्ट्रिसिटी डिमांड ये तेज़ी से बढ़ेगा, कंटिन्यूस जैसे जैसे इकोनॉमिक ग्रोथ होगा, प्रॉस्पेरिटी होगा, तो जो इलेक्ट्रिसिटी का डिमांड है वो बढ़ेगा। हाइड्रोजन की जो मैन्युफैक्चरिंग उसकी कॉस्ट जो है वो आपकी हायर रहेगी। वाटर स्कैर्सिटी, ये सब चैलेंजेस हैं। इलेक्ट्रिसिटी की डिमांड बढ़ेगी, उसके बाद हाइड्रोजन की मैन्युफैक्चरिंग की कॉस्ट बढ़ेगी, वाटर स्कैर्सिटी, क्लाइमेट चेंज और पानी की कमी, क्योंकि अगर एक के जी हाइड्रोजन का प्रोड्यूस करना है तो लगभग हमें नौ लीटर पानी की ज़रूरत होगी, जो कि ह्यूज है। तो ये बहुत बड़ा चैलेंज। तो वहाँ पे हम ऐसा प्लांट सेट ही नहीं कर सकते जहाँ पानी नहीं है। अब क्लाइमेट चेंज है, वाटर स्कैर्सिटी फ्यूचर में क्या होता है पता नहीं, तो ये एक चैलेंज बनेगा। अगर वाटर की अवेलेबिलिटी नहीं तो फिर हम हाइड्रोजन प्रोड्यूस कैसे करेंगे, ये देखना है। तो इस चैलेंज को भी मीट मीट करने की जरूरत है। तो यहाँ पे फाइव स्टेप स्ट्रैटेजी है डिमांड साइड में और five step strategy supply side में। तो यहाँ पे क्या है कि <clears throat> इनिशियल डिमांड हमें क्रिएट करना पड़ेगा। जैसे अगर छोटी छोटी इंडस्ट्री सेट हो हाइड्रोजन प्रोडक्शन के लिए, तो इसके लिए हमें स्टार्टिंग में जो इनिशियल डिमांड है वो क्रिएट करना पड़ेगा। चाहे रिफाइनिंग, फर्टिलाइज़र की कंटेक्स्ट हो कि यहाँ से जो है हाइड्रोजन की डिमांड जनरेट हो रही है, तो जो भी हाइड्रोजन को प्रोड्यूस करेगा वो इनको आपका बेच सकता है। और फिर उससे धीरे धीरे ये जो मैन्युफैक्चरिंग कैपेसिटी है वो आपकी इंक्रीज़ होगी। उसके अलावा industries manufacturing low emission hydrogen based products, green steel, green cement need to be incentivized by the government policies, ये भी है। यहाँ ये ये जो स्टेप्स हैं ये डिमांड साइड के लिए, तो जैसे रिफाइनिंग, फर्टिलाइज़र उस कंटेक्स्ट में डिमांड जनरेशन में हेल्प करेगा। ग्रीन स्टील, ग्रीन सीमेंट, यहाँ पे भी इन, जो एनर्जी नीड है वो हाइड्रोजन के माध्यम से मीट किया जा सकता है। हाइड्रोजन को नेचुरल गैस के साथ जो है वो ब्लेंड किया जा सकता है, तो हाइड्रोजन सीएनजी स्टेशंस जो हैं वो आपके जो है वो बनाए जा सकते हैं। हाइड्रोजन फ्यूल स्टेशंस आपके रखे जाते हैं और उसके अलावा फिर बनाए जा सकते हैं। और जो गाड़ियाँ हाइड्रोजन बेस्ड गाड़ियाँ हैं तो उसके लिए फ्यूल स्टेशंस अवेलेबल हो तो हाइड्रोजन फिल किया और चलेगा। तो ये सब फैक्टर्स क्या हैं, ये डिमांड साइड के लिए इंपॉर्टेंट है। फिर जो carbon tariff need to be introduced on lines of European countries, तो जैसे अगर कार्बन टैरिफ है तो कोई भी आ, ऐसा प्रोडक्ट जिसमें कार्बन का इस्तेमाल या कार्बन एमिशन काफ़ी अधिक है तो उस पर एक्स्ट्रा टैक्स लगा दिया या जो ज़्यादा टैरिफ उस पर इम्पोज कर दिया, तो ऐसे प्रोडक्ट का जो यूज़ है जिसकी वजह से कार्बन एमिशन और ये सब ज़्यादा होते तो वो कम हो जाएगा। तो यूरोपियन कंट्रीज़ में ऐसा है तो हम भी ये कर सकते हैं। तो इससे क्या होगा कि जो प्रोडक्ट के प्रोडक्शन, जो कोई भी प्रोडक्ट है उसके प्रोडक्शन में, प्रोडक्शन के प्रोसेस में हाइड्रोजन का इस्तेमाल बढ़ेगा, क्योंकि अगर दूसरी सोर्स ऑफ एनर्जी का इस्तेमाल करेंगे तो क्या है, जो कार्बन एमिशन है वो हायर होगा। कार्बन एमिशन हायर ना हो और साथ में अल्टरनेटिव सोर्स की तरफ हम प्रोसीड करें तो हाइड्रोजन का डिमांड ऐसे सिचुएशन में अपने आप बढ़ने लग जाएगा। तो डिमांड के लिए पांच स्टेप स्ट्रेटजी आपकी हाईलाइट की गई। सप्लाई साइड के लिए भी एक तरफ डिमांड हम जनरेट करें, सप्लाई साइड के लिए हमें क्या करना है, रिसर्च एंड डेवलपमेंट पर भी फोकस करना है, sustainable alternative towards affordable transportation scheme, इसकी तरफ जो है ये एक स्कीम है, सतत जो स्कीम है इसकी तरफ हमें देखना है। यहाँ पे लगभग 15 million metric ton of compressed biogas को प्रोड्यूस किया जा सकता है और ये बायोगैस कन्वर्जन, ये जो बायोगैस है इसको हम हाइड्रोजन में कन्वर्ट कर सकते हैं। उसके बाद क्या है कि कई जो टेक्नोलॉजीज़ हैं अभी बहुत इनिशियल स्टेज में हैं तो उनको फर्दर इन्हांस कर सकते हैं वायबिलिटी गैप फंडिंग स्कीम के माध्यम, क्योंकि कोई भी प्रोजेक्ट है, अब अगर हम नई टेक्नोलॉजी को लेके उसको डेवलप करें तो पैसे का ज़रूरत पड़ेगी, तो उसमें हम जो ये फंडिंग स्कीम है इसका इस्तेमाल कर सकते हैं। फिर क्या है, अफोर्डेबल फाइनेंसिंग, इलेक्ट्रोलाइजर जो मैन्युफैक्चरिंग, हाइड्रोजन जो प्रोजेक्ट है इसको प्रायोरिटी सेक्टर लेंडिंग के अंदर हमें लेकर आना पड़ेगा। तो जैसे बैंक में पीएसएल होता है, प्रायोरिटी सेक्टर लेंडिंग, जैसे रिन्यूएबल एनर्जी के लिए हमने पीएसएल का यूज़ किया, इसी तरीके से जैसे हाइड्रोजन के प्रोडक्शन के इलेक्ट्रोलाइजर की ज़रूरत है, कई हाइड्रोजन के प्रोजेक्ट हैं, उनके लिए एक आसानी से फाइनेंसिंग हो सके, इस इसके कंटेक्स्ट में हमें जो हाइड्रोजन का पूरा जो इकोसिस्टम है उसको प्रायोरिटी सेक्टर लेंडिंग के तहत लेकर आना पड़ेगा, जिससे कि बैंक ईजिली जो लोन है वो आ, मतलब ईजिली लोन प्रोवाइड कर सके। Two dominant cost factors for green hydrogens की बात करें, एक तो renewable energy tariff, electrolyser cost, ये दो फैक्टर्स बहुत बनते हैं। अगर ग्रीन हाइड्रोजन को प्रोड्यूस करना तो वाटर को ब्रेक डाउन करना पड़ेगा और उसके लिए फिर इलेक्ट्रोलाइजर की ज़रूरत आपको पड़ेगी, और उस एनर्जी के प्रोसेस में आपको एनर्जी की ज़रूरत है, मतलब एनर्जी भी इस इलेक्ट्रोलाइजिंग प्रोसेस के अंदर आपको एनर्जी की ज़रूरत है, और वहाँ पे अगर हमें ग्रीन हाइड्रोजन को प्रोड्यूस करना तो हमें रिन्यूएबल एनर्जी की ज़रूरत पड़ेगी। तो ये दोनों को आ, कैसे हम इन दोनों फैक्टर्स को मीट कर सकें, ऐसा हमको देखना है। तो रिन्यूएबल टैरिफ मतलब ये ना हो कि रिन्यूएबल एनर्जी बहुत कॉस्टली हो जाए या फिर इलेक्ट्रोलाइजर का कॉस्ट बहुत हायर हो जाए, तो इसके लिए कई हम स्टेप ले सकते हैं। जैसे प्रोडक्शन लिंक्ड जो इंसेंटिव स्कीम है उसको हम इम्प्लीमेंट जो है वो कर सकते हैं। इलेक्ट्रोलाइजिंग का जो मैन्युफैक्चरर है उसको उसको हम इलेक्ट्रोलाइजर का जो मैन्युफैक्चरिंग है वो इंक्रीज़ कर सकते हैं। ओवरऑल अगर देखा जाए तो इसका जो मैन्युफैक्चरिंग है उसको भी इंक्रीज़ हम कर सकते हैं। सो हाइड्रोजन पूरे तरीके से इंडिया की जो एनर्जी इकोसिस्टम है उसको ट्रांसफॉर्म कर सकता है, और हम अपनी नीड तो मीट कर ही सकते हैं। लगभग 25% हम एक्सपोर्ट भी कर सकते हैं, जापान, साउथ कोरिया ऐसी कंट्रीज़ को हम एक्सपोर्ट भी कर सकते हैं। हाइड्रोजन का जैसे जैसे इस्तेमाल होगा तो हम हमारा जो एम है, कई सारे जो एम्स हैं, जैसे हम पेरिस एग्रीमेंट के तहत हमारे कई एम हैं, तो उन एम्स को भी हम अचीव जो है वो कर सकते हैं, तो उसकी तरफ भी हम प्रोसीड कर सकते हैं। तो बहुत अच्छा आर्टिकल है ये, अगर देखोगे एनर्जी इंडिपेंडेंस थ्रू हाइड्रोजन, तो बहुत अच्छा आर्टिकल है, तो इसको देखते हैं। नेक्स्ट आर्टिकल देखते हैं। ये आर्टिकल है social dialogue for safe work place, ये है 28 अप्रैल है, तो ये basically world day for safety and health at work के तहत आपका uh, मनाया जाता है, तो ये इसलिए इंपॉर्टेंट होता है। तो देखो एक पॉइंट आपको ध्यान में रखना है, अभी अभी साढ़े सात बजे क्लास है अनअकैडमी के अंदर, फ्री क्लास है। आप में से कईयों का मैसेज आ रहा था नोट्स कैसे बनाएं, बीस पच्चीस मिनट की क्लास होगी, इसी में कैसे आपको नोट्स बनाना है, पीडीएफ कैसे यूज़ करना है, कहाँ यूज़ करना है, कहाँ, सब कुछ मैं आपसे शेयर करूँगा। सेवन थर्टी को क्लास शुरू स्टार्ट होगी। टेलीग्राम चैनल का लिंक नीचे आपको दिया हुआ है और डिस्क्रिप्शन बॉक्स में भी शायद आपको लिंक मिल जाएगा क्लास का, तो वो आपको मैं जो है वो शेयर कर दूंगा, तो वहाँ से आप डायरेक्टली ज्वाइन कर लेना क्लास को। मतलब बीस पच्चीस मिनट में I will let you know कि कैसे आपको प्रोसीड करना है, नोट्स कैसे बनाने हैं। एक एक लाइव जो आप में से कईयों का था कि सर लाइव नोट्स बनाना बताइए कैसे करना है, तो वो मैं आपसे डिस्कस कर लूँगा, है ना। ट्वेंटी ट्वेंटी फाइव मिनट्स ही लगेंगे। लिंक क्लास का भी टेलीग्राम चैनल में I will share. तो यहाँ पे आप Saurabh Pandey अनअकैडमी या फिर जो टारगेट यूपीएससी मेंस, दोनों में ही आपको मिल जाएगा। आ, तो लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया हुआ टारगेट यूपीएससी मेंस का। इसका तुरंत जो पीडीएफ इस सेशन का वो आपको Saurabh Pandey Unacademy Telegram channel पे मिल जाएगा, और फिर प्रॉपर पीडीएफ जो है वो जो लिंक दिया है नीचे वहाँ पे आपको मिलेगा। तो नेक्स्ट देखते हैं एक्सीडेंट, इंजरीज, डिजीज़। ये कई सारी इंडस्ट्रीज़ में काफ़ी देखने को मिलता है, चाहे वो एक्सीडेंट हो, इंजरीज हो, बीमारियाँ हो, इंडस्ट्रियल प्रोसेस कुछ इस तरीके के होंगे जिससे वर्कर्स काफ़ी बीमार भी हो सकते हैं। ये भी एक है। अब एक वर्कर है जो एक लाइवलीहुड जनरेट करता है, तो उसकी अगर वो इम्पैक्ट होता है तो उसकी फैमिली भी काफ़ी इम्पैक्ट होगी। लगभग 2.9 million deaths, 402 million non fatal injuries देखने को मिलती हैं that are related with occupational accident या डिजीज़ से आपका जो लिंक्ड है। तो इन फैक्टर्स को अगर देखा जाए तो यहाँ पे इसलिए ज़रूरी क्या है, ऑक्यूपेशनल सेफ्टी और हेल्थ मैकेनिज्म का फोकस बहुत ज़रूरी है, इसको स्ट्रेंथन करना बहुत ज़रूरी है। 2003 के अंदर इंटरनेशनल लेबर ऑर्गेनाइजेशन ने अप्रैल 28 को world day for safety and health के रूप में जो है फोकस किया, जैसे कि एक्सीडेंट, डिजीज़ जो ये वर्क प्लेस में हो सकते हैं उनको कैसे प्रिवेंट किया जा सके। और इसमें सोशल डायलॉग की बात की है, एम्प्लॉय, एम्प्लॉयर, वर्कर्स, इनके बीच में जो बातचीत है उसके माध्यम से उसको कैसे आ, आ, ऐसे रोका जा सके ऐसे एक्सीडेंट या डिजीज़ के स्प्रेड को। OSH code को इम्प्लीमेंट करना जरूरी है। ऑक्यूपेशनल जो एक्सीडेंट और डिजीज़ है इसकी वजह से जो जीडीपी का लॉस है 5.4% है। और ये ज़रूरी है कि जैसे अगर कोई बीमार है तो उसकी जो अफेक्टिवनेस है वो कम हो जाएगी, अगर एक्सीडेंट होते हैं तो वर्क वर्कर्स का जो मोटिवेशन है वो भी बहुत आपका लो रहेगा। तो इससे क्या है कि बहुत सारे लेवल पे जो प्रोडक्टिविटी है वो उसका लॉस देखने को मिलता है। गवर्नमेंट ऑफ इंडिया ने भी national policy on safety health and environment at work place in February 2009 ये जो पॉलिसी है वो लेकर आए थे, और उसको फिर फर्दर हमने एक कोड के रूप में 2018 के अंदर लेकर आए कि कैसे ऑक्यूपेशनल सेफ्टी जो हैजार्डस है उसको जो एक लॉ के माध्यम से अलग अलग जो लॉ है उनको एक कोड में कन्वर्ट करके और उनको इम्प्लीमेंट किया जा सके। डिफरेंट सेक्टर में उनको, चाहे वो फॉर्मल हो इनफॉर्मल हो, इनफॉर्मल सेक्टर में उसको इम्प्लीमेंट करके और जो सेफ्टी स्टैंडर्ड्स हैं उनको इंश्योर किया जा सके और इफेक्टिव लेबर इंस्पेक्शन की अगर ज़रूरत है वो आपका किया जा सके। तो नेशनल लेवल पे गवर्नमेंट को कई कदम उठाने की ज़रूरत है, जैसे जितनी मिनिस्ट्रीज़ हैं उनको देखते रहना है कि जो वर्कर सेफ्टी है, हेल्थ एस्पेक्ट है, वो उस पर फोकस आपका कंटिन्यूस बेसिस में किया जाए। अवेयरनेस जनरेट करने की ज़रूरत है ऑक्यूपेशनल सेफ्टी स्टैंडर्ड्स से रिलेटेड, जो रिस्क क्या है उसके बारे में जानकारी, प्रिवेंशन मेजर्स क्या लिए जा रहे हैं वो जानना ज़रूरी है। स्टेट लेवल पे देखा जाए तो यहाँ पे एम्प्लॉयर्स ऑर्गेनाइजेशन जो है, एम्प्लॉय और एम्प्लॉयर्स का जो बायलैटरल डिस्कशन वो ज़रूरी है। क्या सेफ्टी रिस्क है या क्या रिस्क है वो देखना ज़रूरी बन जाता है। तो इसके लिए एक सोशल डायलॉग होना जरू, ज़रूरी है। एम्प्लॉयज़ है, एम्प्लॉयर्स के बीच की बात किया जाए। सेफ्टी और इनकॉर्पोरेट सेफ्टी और हेल्थ ट्रेनिंग, सेफ्टी से रिलेटेड हेल्थ से रिलेटेड जो ट्रेनिंग है, डिजीज़ के स्प्रेड को रोकने के लिए हम प्रयास करें। सोशल डायलॉग बहुत मैटर करेगा इसमें, अलग अलग चाहे वो ओनर्स हों या वर्कर्स हों, उनके बीच में जो डायलॉग है वो आपका मेंटेन रहे। O S H coverage across India की बात करें, जो ऑक्यूपेशनल सेफ्टी हेल्थ हैजार्ड की अगर बात किया जाए तो यहाँ पे इंडिया की कवरेज तो यहाँ पे दो स्टेट है, उत्तर प्रदेश में और राजस्थान में अच्छे कदम आपके उठाए गए हैं, जहाँ पे एम्प्लॉयर्स और वर्कर्स को in in cooperation with employers and workers, government of जो उत्तर प्रदेश है उन्होंने ट्रेनिंग वर्कशॉप की। राजस्थान के अंदर अवेयरनेस जनरेट करने के लिए कई स्टेप्स आपके लिए गए, जिससे कि जो लंग डिजीज़ है उसको जो है रोका जा सकता है। तो ये दो एग्जांपल्स आप कोट कर सकते हैं, ठीक है। तो यहाँ पे कुछ ये पॉइंट्स हैं, again these points are very very important. अभी एक जो ये क्लास है, इस क्लास का जो लिंक है मैं आपसे शेयर कर देता हूँ। Complete course on daily current affairs, ये आ, आपका मई से, सेकेंड मई से स्टार्ट हो रहा है, इसको आपको मिस नहीं करना। साढ़े ग्यारह बजे क्लास होगी। S P L I V E इस कोड का इस्तेमाल करके आप ज्वाइन कर सकते हैं। आप मई जून जुलाई हर महीने क्लास आएगी ये, और 2023-24 की अगर आप तैयारी करो तो क्लास में ही नोट्स आपके बन जाएंगे, ठीक है। पूरा क्लास में ही सब कुछ होगा, फिर आपको और कुछ करने का ज़रूरत नहीं रहेगी, ठीक है। साढ़े ग्यारह बजे क्लास रहेगी, इस कोर्स को आपको मिस नहीं करना है अगर आप तेईस चौबीस की तैयारी करो, फिर आपको सिर्फ अपनी स्टैटिक और इन सब पर फोकस करना है, ठीक है। और ये कोड याद रखना है S P L I V, इस कोड का इस्तेमाल करके आप ज्वाइन कर सकते हैं। आ, इस कोर्स के आ, जो लिंक है मैं ग्रुप में डाल दूंगा, तो वहाँ से इसका पीडीएफ भी अभी आपको मिल जाएगा। अभी क्लास है, उस क्लास को आपको ज़रूर से अटेंड करना है। नोट मेकिंग से रिलेटेड क्लास है कि कैसे नोट मेकिंग पर आपको फोकस करना चाहिए, तो वो आप एक बार गो थ्रू जो है आ, हो सकता है। सो आज के लिए इतना ही। Thank you everyone, thank you.